संसार में बहुत सारे लोगों के मुख से सुना जाता है कि मैं सत्य बोलता हूँ, इसलिए मेरी बात कड़वी लगती है। शायद आप लोगों ने भी सुना हो। बहुत से लोग कहते हैं, मैं सत्य बोलता हूँ, इसलिए मेरी बात सामने वाले को कड़वी लगती है। सत्य कभी कड़वा नहीं होता। कड़वी होती है उसकी ज़ुबान। सत्य को प्रतिपादित करने के लिए किसी झूठ का सहारा नहीं लिया जाता और झूठ बोलने के लिए न जाने कितने झूठ बोलने पड़ते हैं। एक छोटी सी कहानी के माध्यम से इस बात को समझने का प्रयास करते हैं। एक राजा था। राजा एकाक्षी था। एकाक्षी से मतलब उसके एक आँख थी और एक आँख बंद थी। राजा को सनक उठी कि मैं अपना चित्र बनवाऊँगा। बहुत सारे चित्रकारों को बुलाया गया। तीन चित्रकार उसमें चयनित किए गए। तीनों से कार्य दिया गया कि आप राजा का चित्र बनाएँ। तीनों ने अपने अपने चित्र बनाए। पहले चित्रकार ने सोचा कि यदि राजा की मैं एक आँख दिखाऊँगा और एक आँख बंद दिखाऊँगा तो कहीं राजा नाराज़ ना हो जाए और मुझे सजा ना बोल दे। तो इसलिए उसने जो चित्र बनाया, उसमें दोनों आँखें ठीक ढंग से खोली। दूसरे वाले ने जो चित्र बनाया, उसमें उसने सोचा कि मुझे सत्य दिखाना चाहिए तो एक आँख बंद की और एक आँख खोली। जो तीसरे ने जो चित्र बनाया, वो बिल्कुल अद्भुत था। अब जब पहले वाले का चित्र, जिसमें दोनों आँखें खुली थी, राजा के सामने गए तो राजा नाराज़ हुए कि ये तो नहीं, ये सत्य नहीं। सत्य तो यह है कि मेरी एक आँख बंद है। उसने उस चित्र को एक तरफ़ रखा। प्रसन्नता तो हुई, प्रिय लगा उसको अपना चित्र, क्योंकि दोनों आँख खुली थी, लेकिन फिर भी एक तरफ़ रखा, क्योंकि वह सत्य नहीं था। दूसरे का गया, वह सत्य था कि एक आँख बंद थी और एक आँख खुली थी, लेकिन वो अच्छा नहीं लगा, प्रिय नहीं लगा, अप्रिय लगा, उसको भी एक तरफ़ रखा। तीसरे चित्रकार का चित्र जब राजा के सामने गया तो राजा प्रसन्न हुआ, उसको अपने गले का हार उठाकर चित्रकार को दिया। वह इतना समझदार था कि उसने राजा का जो चित्र बनाया, वो धनुष बाण लिए हुए, और धनुष जब हम लोग ऐसे करते हैं तो एक आंख को बंद करते हैं और एक आंख खोल कर देखते हैं। धनुर्विद्या का यह नियम है, एक आंख से देखकर तीर चलाया जाता है। उसने उस अंदाज में राजा का चित्र बनाया। तो जो आंख बंद थी उधर से उसने तीर को दिखाया और दूसरी आंख खुली थी। राजा बड़े प्रसन्न हुए, उसको इनाम दिया। प्यारे बच्चों, ऐसे ही जब हम सत्य को ठीक से प्रतिपादित यदि करें तो सत्य कभी कड़वा नहीं होता, लेकिन उसके कहने का अंदाज, उसको प्रस्तुत करने का अंदाज सही होना चाहिए। जब हम ऐसा करते हैं तो सत्य में कोई कड़वाहट नहीं होती, वह भी सबको प्रिय लगता है। Thank you so much.